Hello friends, welcome again AK Singh study YouTube channel. तो सबसे पहले हम बात करेंगे आपसे थोड़ा सा पहले डिस्कस करेंगे पुराना पुराना हमने आपको बताया था कि आपके सारे शॉर्ट क्वेश्चन जितने भी थे सभी सब्जेक्ट के आपके सेकंड सेमेस्टर के सब शॉर्ट क्वेश्चन सब कंप्लीट करा दिए हैं। सौ सौ क्वेश्चन सभी के बताए मैंने आपको, ठीक है। चाहे फिर आपको वर्तमान भारतीय समाज हो या फिर नवीन प्रयास हो, फिर या हिंदी हो, सामाजिक हो, या फिर आपका मैथ हो या साइंस हो, सभी में मैंने आपको सभी बताए हैं सारे शॉर्ट क्वेश्चन। तो इसलिए अब मैंने शुरुआत की आपकी सब लॉन्ग क्वेश्चन के बारे में, और कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं कि इन्हें थोड़ा सा पढ़ने के बाद अपने आप से आप डिटेल में लिख सकते हैं। तो सबसे पहले हमारा टॉपिक आता है इंग्लिश का सिलेबल। सिलेबल्स होते क्या हैं? सिलेबल्स होते हैं हमारे हिंदी में इसका अर्थ होता है शब्दखंड। A syllable is the sound of a vowels. Syllable की साउंड क्या होती है? वॉवेल की तरह होती है, नहीं यानी स्वर की तरह होती है। स्वर की ध्वनि को सिलेबल कहते हैं। स्वर की ध्वनि कौन कौन सी है? हिंदी में बोलें तो आ, छोटा आ, बड़ा आ, छोटी बड़ी, इस तरह से जो होती है हमारी उ, औ, ए, औ, इस तरह से जो होती है हमारी ये सब स्वर की ध्वनियाँ होती हैं, इन्हें हम सिलेबल बोलते हैं। जितने वॉवेल साउंड किसी वर्ड में होंगे उतने ही सिलेबल उस वर्ड में कहे जाते हैं। शब्दखंड यात्री वो यानी हम कह सकते हैं कि वॉवेल के साउंड को हम सिलेबल कहते हैं। वॉवेल्स के साउंड को, जैसे छोट आ, ई, उ, ए, औ, ठीक है, ये जो होंगे हमारे सारे सिलेबल के खंड होंगे, यानी सिलेबल्स पार्ट होंगे जितने भी एक शब्द में बोले जा रहे हैं, बोले जा रहे हैं और उसमें आ, ई, ए, उ, औ वगैरह आ रहा है, जितनी बार आएगा तो उतने सिलेबल खंड मतलब कि सिलेबल उसमें कहलाएंगे। The number of times you hear a vowel sound, number of times का मतलब जितनी बार आप उस संख्या मतलब उस नंबरों को, उन वॉवेल्स की संख्याओं को आप सुन रहे हैं, तो वो अपने क्या है, a word the number of syllable is that word. तो वो वर्ड जो होगा आपका जिसमें आ, ई, उ, ए मतलब कि स्वर आ रहे हैं आपके, तो वो आपका जो सिलेबल में काउंट हो जाएगा। इन इंग्लिश में बोले तो इंग्लिश में आपके जो होते हैं पांच होते हैं, ए, ई, आई, ओ, यू. और वहीं हिंदी स्वर की बात करेंगे तो आ, आ, ई, ई, उ, उ, ए, आई, ओ, औ, अंग, आहा, आपके जो होते हैं ये तीन और तीन छः, छः और तीन नौ, नौ और तीन बारह होते हैं, ठीक है। और आपको नॉर्मली जो देखने मिलेंगे नौ ही देखने मिलेंगे, लेकिन कहीं कहीं पे ग्यारह, नौ, बारह, तेरह इस तरह से देखने को मिलते हैं, लेकिन कोई बात नहीं है, आपको पहचानना खुद ही है, ठीक है। टाइप ऑफ सिलेबल की याद करेंगे तो थ्री रूल्स हैं इसके याद करने के, ठीक है। हिंदी भाषा के स्वर का महत्व देख लेते हैं। सिंगल साउंड होगी तो सिंगल साउंड क्या हो सकती है आपकी? क्राई। क्राई को आप इसे क्या करते हैं हम ए ई आई में क्राई में हम तोड़ा, ठीक है। एक तो हिंदी में तोड़ सकते हैं कि इंग्लिश में तोड़ सकते हैं। हिंदी में हमने क्राई को क्राई लिखा, लेकिन क्राई में इसमें सी आर वाई आ रहा है तो इसमें कोई वॉवेल्स नहीं है, ठीक है। नो वॉवेल्स नो सिलेबल, ठीक है। अब हिंदी में इसे तोड़ते हैं तो क्राई लिखा हमने, क्राई को हमने जो लिखा क्राई प्लस आ प्लस या लिखा, तो इसका वॉवेल साउंड जो होगा आ होगा, यानी इसका हिंदी के अकॉर्डिंग इसमें वन सिलेबल होगा, यानी शब्दखंड जो होगा आपका वन होगा।
या वर्ण खंड जो होगा आपका एक होगा। रूल टू की बात करते हैं, अगर दो या दो से ज़्यादा वॉबल एक दूसरे से बगल में हो या किसी शब्द में हो तो सिलेबल इस बात पर निर्भर करेंगे कि कितने साउंड हैं वॉवेल्स के, ना कि केवल वॉवेल्स पर ही निर्भर करेगा। वॉवेल्स पर निर्भर नहीं करेगा, वॉवेल्स के कितने भाग हैं, कितने साउंड हैं उस पर निर्भर करेगा। When two or more vowels are next to each other the number of syllable depend on the number of vowel sound. Number of vowel sound पर डिपेंड करेगा, यानी आपके स्वर की संख्याओं पर डिपेंड करेगा कि आपके स्वर कितने हैं, ठीक है, मतलब कि आपके वॉवेल्स कितने हैं। जैसे कि फ्री दिखा है, फ्री हमने लिखा, ठीक है, फ्री में क्या लिखा, ई आर या, ठीक है, फ्री में ई आ रहा है, लेकिन हम इंग्लिश का अकॉर्डिंग देखें तो टू वॉवेल्स आ रहे हैं, डबल ई मतलब कि दो बार ई आ रहा, vowel sound M I T E, E जो आ रहा है तो आपका वन सिलेबल कहलाएगा according to the Hindi. Hindi के अकॉर्डिंग देखें तो हमारा वन सिलेबल कहलाएगा। और स्वीट में देखें तो आपके टू वॉवेल्स आ रहे हैं, दोबारा से डबल ई आ रहा है, हिंदी में फिर भी एक ही आ रहा है, ठीक है। हम हिंदी के अकॉर्डिंग लिखेंगे वॉवेल्स तो आपका वन सिलेबल आएगा। हर जगह हिंदी के अकॉर्डिंग ही लिखना है आपको। बायो की बात करेंगे तो इसमें भी टू आ रहा है, आई और ओ आ रहा है, इसमें या देखेंगे तो आपका आ बा में आगे डंडा लग रहा है तो आ वॉवेल्स दिखाई दे रहा है आपको हिंदी के अकॉर्डिंग। और इंग्लिश के वो हिंदी के अकॉर्डिंग आप दूसरा देखेंगे ओ बा यो, यो में देखेंगे तो आपका बड़ा औ छोटा औ दिखाई दे रहा है, तो इसमें टू सिलेबल्स कहलाएंगे। और साथ ही प्रीसियस की बात करेंगे, प्रीसियस की बात करेंगे तो प्रीसियस में आपके चार वॉवेल्स दिखाई दे रहे हैं, ई आई ओ यू आपके चार दिखाई दे रहे हैं। इसी प्रकार हिंदी में बात करेंगे तो हिंदी में आपके दो ही दिखाई दे रहे हैं, ए और आ दिखाई दे रहा है, तो हिंदी के अकॉर्डिंग ही आपको लगाना है दो सिलेबल, ठीक है। आपको हिंदी में लिख के देखना है, नॉर्मली बात है, आप हिंदी में लिख सकते हैं क्योंकि सारे सब्जेक्ट आपके हिंदी में, एक ही सब्जेक्ट तो इंग्लिश का इंग्लिश में ही है। तो ट्री की बात करेंगे, ट्री में डबल ई आ रहा है तो टू वॉवेल्स इंग्लिश के अकॉर्डिंग आए, हिंदी के अकॉर्डिंग देखेंगे तो अपना ट्री जो लिखेंगे एक ही ई की मात्रा नहीं, बड़ी ई की मात्रा आ रही है, इसमें वन सिलेबल होगा, ठीक है। इसी प्रकार साउंड काउंट कर, करेंगे और सिलेबल में वॉवेल को नहीं काउंट करेंगे, ठीक है। सिलेबल में वॉवेल्स को काउंट नहीं करना है, सिर्फ हिंदी वॉवेल्स को काउंट करना है, ठीक है। इंग्लिश वॉवेल्स को काउंट नहीं करना है, हिंदी वॉवेल्स को करना है। रूल थ्री की बात करते हैं, अगर किसी वर्ड में कोई स्वर यानी कोई वॉवेल साइलेंट है तो उसका काउंट एज अ सिलेबल आप नहीं कर सकते हैं। कैसे? If vowels is silent it's not counted in the syllable. जैसे कि फाइल, फाइल में हम देखें तो ई साइलेंट दिखाई दे रहा, फा ई ल, ठीक है। फाइल हिंदी के अकॉर्डिंग देखेंगे तो आपका फा में अगर अंडा आ रहा तो आपका ये सिलेबल कहलाएगा, ई भी आपका सिलेबल कहलाएगा, लेकिन इसमें आई लास्ट में ई जो आ रहा है वो काउंट नहीं होगा, तो इसलिए हम हिंदी के अकॉर्डिंग देखेंगे, इसलिए आप हिंदी के अकॉर्डिंग ही देखते हैं हर चीज़ को। तो फायर में भी आप देख रहे हैं आ ही आ रहा है, ठीक है, हिंदी के अकॉर्डिंग इसमें ई साइलेंट है तो इसलिए उससे हमें कोई डिपेंड नहीं करता, हम तो हिंदी के अकॉर्डिंग देखेंगे तो हिंदी के अकॉर्डिंग देखेंगे नाइकी। और साथ ही बात करें एक्सप्लेनेशन की तो इंपॉर्टेंट में बात करें, इंपॉर्टेंट में आपको तीन देखने को मिल रहे हैं। आप हिंदी में लिखेंगे तो हिंदी में ही लिखना है आपको, इंग्लिश में लिखेंगे तो आपको दिखाई नहीं देगा।
ऑर्डिनरी, अमेजिंग और रियल और टाइटल, इस सभी में आपको तीन चार तीन दो दो इस तरह से देखने को मिलते हैं। यदि हम हिंदी के अकॉर्डिंग हिंदी को प्रोनाउंसिएशन जो है हिंदी का आपका जो अपना शब्द है शुद्ध तरीके से लिखते हैं तो आपको पता चलेगा सही तरीके से। तो दोस्तों आपको उम्मीद है सिलेबस समझ में आ गया होगा, सिलेबल क्या होता है और इसका डिटेल में भी आप लिख सकते हैं और साथ ही इसका एग्जाम्पल भी लिख सकते हैं। इसलिए आपका दो नंबर का आपका क्वेश्चन ये कंप्लीट होता है। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे इसी प्रकार की मज़ेदार वीडियो के साथ और जो कि आपको एग्जाम में सफल दिलाए सफलता दिलाएगी। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही चैनल को नए आए तो वीडियो को लाइक जरूर किया किया कीजिए आप, जिससे कि वीडियो को लाइक करते हैं तो हम वीडियो बनाने का और अच्छे से प्रयास करते हैं, जिससे कि आपको अच्छे से कंटेंट प्राप्त हो सके। धन्यवाद दोस्तों।